यहाँ किसी को जला देना, आप समझ रहे हैं? ये चेहरे नहीं, वो तो आपको दिखा नहीं पा रही, आप यही सब देख रहे हैं ना, हाथ देख रहे हैं ना, इस लड़की को यहाँ जलाया गया है, गरम तेल फेंके गए हैं, उसके यहाँ बड़ा सा इस तरह से फोड़ा टाइप का बना है। ये सब क्या है? ये दरिंदगी, मात्र एक दहेज। जब आपने शादी किया उसी वक्त आपको मांग लेना था, सुंदरता में कोई कमी थी नहीं, कोई कमी है? आपने पहले का फ़ोटो देखा, अब का फ़ोटो देखा, वो दाग, वो निशान, वो सारी कहानी जो न बोल पाना, आप देख रहे हो जो बाल इतने सुंदर पागलों की तरह काट करके, वो कैसी महिला थी इनकी ननद, वो
स्क्रीन पे दिख रही है तस्वीर अंजू पाण्डेय की है और anju pandey varansi के आ, तेज जैतपुरा थाने की रहने वाली है, उनके बगल में ही घर है। और आपको बता दूं जिस तरह से ये अंजू पाण्डेय के साथ हैवानियत की गई है, जिस पति ने, जिस लड़के ने इनके साथ प्यार किया, प्यार करके पति बना, यानी कि इनको ज़िंदगी भर सेवा करने की ठानी, ज़िंदगी भर साथ निभाने की ठानी, परिवार वालों के साथ मिलकर चार लाख रुपए से ज़्यादा की डिमांड करती है और उसके बाद ऐसी हैवानियत जो साइड में एक तरफ उनकी तस्वीर पुरानी तस्वीर है, दूसरे तरफ जो तस्वीर देख रहे हैं, कहीं ना कहीं दिल्ली और आसमान का फर्क है। हमारे साथ सीमा जी हैं। आप सीमा जी, अभी एक मैटर चल रहा है, बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, क्या कहना है आपका?
जी देखिए, जो मैटर आप जिसकी बात कर रहे हैं, पहला वीडियो इसको बना करके और इस मामले को मैंने लोगों से मदद मांगी, क्योंकि ये जो घटना है, मैं आए दिन इस तरीके से घटनाएं देखती हूँ, मदद करती हूँ, थाना कचहरी मेरा काम है, लेकिन जो ये घटना है ये दहला देने वाली है। क्या आपको लगता है कि वो लोग समाज में रहने वाले इंसान हैं? क्या वो लोग समाज में रह सकते हैं जो अपनी पसंद से शादी करता है? एक पसंद से बोल रहे हैं, हम ये नहीं कहते कि ज़बरदस्ती आपके साथ उसे बांध दिया गया था, आपने अपने पसंद से उसे अपने जीवन साथी बनाया, अपने घर लेके गए और उसी औरत को कपड़े उतार करके अपने बहनों से, अपने जीजा लोगों से मार खिलाना क्या उचित है? उसको मारना, उसके साथ ज़बरदस्ती करना, ये मानवता है उसके अंदर? बिल्कुल नहीं। जब ये मामला मेरे पास आया, मैं पहला वो वीडियो था, पहली बार था जब मैंने इनको देखा था, आप यकीन नहीं करोगे मैं कांप रही थी, क्योंकि मेरे घर से काफ़ी नज़दीक है इनका घर। और दूसरी चीज़ जो इनकी हालत थी, अभी तो धीरे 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 मेडिसिन चल रहा है, थोड़ा स्टेबल हो रही है, लेकिन उस वक्त इनकी कंडीशन बहुत ख़राब थी, बोल नहीं पा रही थी और ये अपनी बात कह नहीं पा रही थी, लेकिन जो उनकी दशा थी वो सब कुछ बयां कर रहा था। यहाँ किसी को जला देना, आप समझ रहे हैं? ये चेहरे नहीं, वो तो आपको दिखा नहीं पा रही, आप यही सब देख रहे हैं ना, हाथ देख रहे हैं ना, इस लड़की को यहाँ जलाया गया है, गरम तेल फेंके गए हैं, उसके यहाँ बड़ा सा इस तरह से फोड़ा टाइप का बना है। ये सब क्या है? ये दरिंदगी है। ये लोग समाज में रहने लायक नहीं है। जो इंसान उस बच्ची के मुंह में, अ, बाथरूम डालता है, टॉयलेट जैसी चीज़ें करता है, वो लोग समाज में रहने लायक नहीं है।
और रही प्रशासन की मैं बात करूँ तो लगातार इस पे हमारी बात चल रही है और लगातार हम लोग लगे हुए हैं, शुरू से लेके अभी तक लगे हुए हैं और आप जैसे लोगों का सहयोग मिल रहा है, दूर दूर से लोग आ रहे हैं इस बच्ची की सिर्फ हालत देख करके न्याय चाहिए और हर हालत में चाहिए, देना पड़ेगा, वरना बहुत बुरे तरीके से यहाँ की जो सामाजिक संस्थाएं हैं इनका पीछा तो नहीं छोड़ने वाली, क्योंकि इस तरह की घटनाएँ दहलाने वाली है। कहने का मतलब यह है कि मात्र एक दहेज, जब आपने शादी किया उसी वक्त आपको मांग लेना था, सुंदरता में कोई कमी थी नहीं, कोई कमी है? आपने पहले का फ़ोटो देखा, अब का फ़ोटो देखा, तो ये जो हैवानियत आपके अंदर आई है, ये हैवानियत ये दर्शाता है कि आप में जो है सामाजिक रहने लायक आप नहीं हो, आप इंसान नहीं हो, आपको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलना चाहिए। और रही ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र में भी बार बार कहती हूँ और ऐसे मामले पे मैं अक्सर के आवाज़ उठाती हूँ और यही कहूँगी कि उनको न्याय देना पड़ेगा, क्योंकि अगर अपनी काशी की बेटी को न्याय नहीं देते हैं तो यहाँ से वो सांसद होने का जो उनका गौरव है उनको बिल्कुल नहीं मिलेगा।
अब आपको बता दूं कि स्क्रीन पर दिख रही ये तस्वीर हमारी तरफ देखा। अब आपको बता दूं कि सीमा जी बात कर रही है। आ, सीमा जी, जैसे कि एक प्रेमी प्रेम करने वाली लड़कियां अक्सर ऐसे मामलों में फंस जाती हैं, क्या कहना?
देखिए, अभी एक नौ साल की, मात्र एक नौ साल की लड़की जो है केस हमारे पास आया था इंस्टाग्राम से, वो चल के आई, सासाराम से वाराणसी चल के आई, मैं नाम नहीं लूँगी उनका। फिर पुलिस चौकी उनको जो है कि अपने पास लेके आती है, समझाती है। तो कहने का मतलब है आज के दौर में जो प्रेम वाली चीज़ें हैं, मुझे तो नहीं लगता है कि जरा से भी प्रेम जैसी कुछ चीज़ है। अगर आप किसी का प्यार करते हैं, किसी का हाथ थामते हैं, उसे अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं, तो कम से कम उसके मान सम्मान, उसका ख्याल कीजिए। आप, आपको लगता है कि ये प्यार है? ये प्यार था? ये सात सालों से जो हैवानियत हुई वो प्यार था? अगर हम बात करें तो आपने उसकी सुंदरता देख के उसकी शादी, उससे शादी की, ठीक है, उस आप में हैवानियत थी, आपने जो भी आपकी हवस थी आपने वो हवस पूरा किया। दो बच्चे हैं, मैं तो यही कहूँगी कि आपने ज़बरदस्ती कराया। ये हालत देख के तो कोई भी कहेगा ना कि आपने ज़बरदस्ती कराया तब वो बच्चे हुए हैं, तो इसका मतलब आप प्रेम जाल में उसको फंसाते हैं। और आज की जनरेशन ने जिस हद तक ये प्यार के चक्कर में पड़ रही है, घर छोड़ के भाग रहे हैं, ऐसे कई मामले मेरे पास प्रमाण है, साक्ष्य है कि लड़कियां घर से निकलती हैं और उनकी हालत बद से बदतर हो जाती है। कुछ लोग तो अपनी जान भी गंवा चुकी है, वो सारे मामले हम देख रहे हैं।
ये मोदी जी का संसदीय क्षेत्र जैसे कि आपने कहा, और ये मोदी जी संसदीय क्षेत्र भी है। लग रहा है कि जैसे कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से बात की जाती है कि नहीं हम आ, प्रशासन मजबूत है और इस प्रदेश में कोई भी ऐसी गलत भावनाएं नहीं है, गलत काम नहीं हो रहे हैं, ऐसा लग रहा है क्या?
देखिए, प्रशासन हम ये नहीं कहेंगे, इस पुलिस प्रशासन के साथ मैं भी काम करती हूँ, आए दिन मेरा उनका सहयोग मिलता है। कुछ जगहों पे आपको जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो इतने अच्छे तरीके से लोगों की परेशानियों को न सिर्फ सुनते हैं, उसमें मदद भी करते हैं। लेकिन अभी भी आ, मैं लखनऊ आवेदन भी दे के आई हूँ कि जो थाना और चौकी है एकदम जीरो। थाना चौकी के जो है जो दबाव बनते हैं परिवार पे, उन्हें सुलह कर लेना, पीछे हट जाना, वरना उल्टे उनको फंसा देना, थाना और चौकी स्तर पे लगातार है। इसी वजह से कुछ लोग अपनी बातें नहीं कह पाते हैं या दो चार दिन आगे बढ़ते हैं फिर वो दम तोड़ देते हैं।
अपने उनके भाई है विशाल जी, कहना है कि इतनी बड़ी हैवानियत हो जाती है, कई बार जान से मारने की कोशिश की जाती है और शरीर को पूरा जला दिया गया है, फिर भी उनके साथ मात्र सबसे छोटी धारा लगाई गई, मात्र मारपीट।
हाँ, ये बिल्कुल हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से इस बच्ची के साथ जो घटना हुई है, जो चोट लगी है, एक बार नहीं कई बार सच में मारने, उस रात भी मारने की कोशिश की गई थी। अगर ये नहीं भागती तो शायद मार करके ये लोग कहीं दफना देते, परिवार को पता भी नहीं।
छत से कूद जाती है लड़की।
हाँ, छत से कूदती हैं और सिर्फ पेटीकोट और ब्लाउज में वो घर से भागती हैं। तो एक बात बताइए, कहीं ना कहीं उनको जान बचाने का एक मौका मिला, जो इतने दिन से सह रहा था, उसकी जो स्थिति क्या होगी ये हम और आप कल्पना भी नहीं कर सकते। वो दाग, वो निशान, वो सारी कहानी जो न बोल पाना, आप देख रहे हो जो बाल इतने सुंदर पागलों की तरह काट करके, वो कैसी महिला थी इनकी ननद, वो कैसी महिला है जो एक महिला को इस तरीके से अर्धनग्न करके वो भी अपने भाई के सामने मारती है। वो लोगों को तो इतनी कड़ी सजा मिलना चाहिए। और रही प्रशासन का, प्रशासन को इस पे कार्रवाई करनी ही पड़ेगी और हम लोग इसके लिए जितना हो पाएगा आप पीछे नहीं हटेंगे।
आखिरी सवाल, आखिरी सवाल ये है कि अ, ऐसी घटनाएं आजकल बहुत ही समाज में घट जाती हैं। सबसे बड़ा कारण कहीं ना कहीं देखने को मिलता है लव मैरिज, इससे क्या स्पष्ट हो?
इस घटना में भी यही सीख मिलती है कि जब ये अपने घर से इनका शादी ब्याह होता है तो परिवार से इनका कनेक्शन दूर हो जाता है। कहीं ना कहीं जब परिवार इनके पिता जाते हैं, जब वो जिंदा थे जाते हैं तो परिवार मिलने नहीं देता है। तो इनको ये लगा कि अपनी पसंद से शादी किया है तो बहुत अच्छे से मेरी बच्ची को रखा है, इस वजह से मिलने नहीं दे रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं क्या होता है, जो तकलीफें होती है कि माँ बाप की लड़कियाँ बात नहीं मानती है, चली जाती हैं, तो वो लोग भी मजबूर हो जाते हैं कि आपसे थोड़ा सा कनेक्शन दूर होता है और उसी स्थिति में उनके साथ बड़ी से बड़ी हादसा हो जाते हैं, बड़ी से बड़ी हादसा उनके साथ हो जाता है और इस तरह की परिस्थिति का सामना उनको करना पड़ता है। तो जब इस तरह का लड़कियां बात नहीं सुनती है, हालांकि यहाँ तो बात सब कुछ परिवार भी रेडी हुआ, उस वक्त सब कुछ अच्छे चला, फिर दूरियां आई, न मिलने दिया गया, लेकिन एक मैसेज जाता है कि अभी भी कुछ लोग संभल जाएं, अगर नहीं संभलती हैं तो कहीं ना कहीं या तो ये बच के आ गई हैं, नहीं तो जान चली जाती।
सारे मामले एक जैसे नहीं होते, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ऐसे मामले होते हैं जो बहुत ही गंभीर हो जाते हैं। ऐसे ही मामला ये चौका घाट के बगल के गांव का है और सीमा जी बात कर रही थी, कहीं ना कहीं बहुत दुख की बात है और सबको सबक लेना चाहिए, क्योंकि महिलाएं, लड़कियां जो कम उम्र में समझ नहीं पाती है कि हमें क्या करना है और वही उनके लिए नासूर बन जाता है। बाकी आपकी राय, शुक्रिया।